साथ में आपको यह आप देख सकते हैं धनिया है यह धनिये का आपको पीसके इसका पॉर्टर बनाके दिखाऊंगा यह आगे मक्की रखी हुई है जो मक्की है इसका आपको आटा बनाके दिखाऊंगा साथ में हल्दी है हल्दी आप देख सकते हैं कितनी हार होती है इसको बि पावरफुल मशीन है कितने पावरफुल उसके ब्लेड्स है मैं कैसी मशीन आज आपके चैनल पे लॉंच करूंगा जो एक ही मशीन के साथ आप कहीं किसम के काम करे सकते हैं सबसे पहले हमारे पास मॉडल आ जाता है जो यह आप देख सकते हैं इसको मिनी परवलाइजर कम ग् सकते हैं, फ्रों मिल भी कहसकते हैं, अपके किसम के काम करे सकते हैं, यह जो मशीन की आपनी चक़ियां देखी होंगी, जो स्टोन्स नुर्ड़ी चक्वाली चकियां होती है, जिसमें अनाज की पत्थरों के बीच में पिसाई होती है और अनाज जब आता है बहुत ही गरम होके आटा निकलता है जिससे इसके जो nutrient content है वो नश्ट हो जाते हैं तो इसमें आप देखिए इसके अंदर जो हमने लगाया है इसको परेवल आइजर इसके कहा जाता है क्योंकि इसमें कोई भी आटे का पत्थर नहीं होता है इसके अंदर यह जो डिस्क चलती है यह जो blades आप देख सकते हैं इनको दोड़ा जो आटा है वो पीसा जाता है बिल्कुल यह crush करके उसको बिल्कुल बारीक पॉर्टर में बनाके तयार करके यह माल निकाल लेगा यह जो model है यह commercial model है आप इसको अगर चाहे तो domestic भी यूज़ कर सकते हैं जो इसकी output है जो इसकी production capacity है आटे की अगर हम बात करें तो इक घंटे का 50 से लेके 60 किलो आटा निकलता है अगर हम दलिय की बात करें तो 37 से लेके 100 किलो तक इसमे आप दलिय या दाना बना सकते हैं आज मैं आपको एक चीद और बताता हूँ आपके इस channel के मधियम से जो भी किसान भाई Complimentary में मशीन के साथ 24,000 में ही आपको दूँगा इसके बाद ये परवलाइजर के बाद अब मैं आपको हमारा जो मॉडल आता है मिनी राइस मिल का उसके बादे में बताता हूं बिल्कुल जी यह जो मॉडल है यह मिनी राइस मिल है इसमें हम आपको मोटर के साथ देंगी अगर किसान भाई कहीं बाल हमें किसान भाईयों की रिकॉर्मेंट आती थी कि हमें मोटर के साथ नहीं इंजन के साथ चाहिए तो य तो तो यह जो मौड़ल है यह जो राइस मिल का मॉडल है अगर किसान भाई यह मोटर के साथ लेते हैं तो सिंडल एच्पी का सिंडल फेस का कॉपर वाइंडिंग मोटर के साथ उसकी कीमत है 24,000 प्यार 24,000 में हम विद मोटर आपको देंगे अगर वही आप विद इंजन लेना चाहते हो मोटर की जगा अगर आप पेट्रोल इंजन लेते हैं साथ एच्पी का तो मैं तीन हजार पे डिफरेंस लेके 27,000 में आपको राइस मिल विद इंजन दे दूँगा यह राइस मिल के बाद मैं आपको पेश करने जा रहा हूं जो हमारी कमाइन मिल है किसान भाई अगर हमसे अलग लग मशीन लेते हैं आप कमाइन मिल का प्रोसेस समझीए अगर आप मिनी पल्वलाइजर लेते हो 24,000 का 24,000 के राइस मिल ली तो टोटल आपको 48,000 प्यार लग यह 35,000 में आपको दोलों मशीनों का कॉंबो मिल जाएगा अगली जो कमाइन मशीन है यह आप देख सकते हैं मैंने आपको अभी इंजन पे लगी भी दिखाई और यह मोटर वल्ली भी दिखाई इसमें मैं जो आपको दिखाना चाहता हूँ, main जो point है वो यह आगे आप देख सकते हैं यह जो इसका vibrator है जब हमें rice milk का काम करना होता है, जब धान से हमें चावल बनाते हैं तो जब चावल आता है, तो चावल में हलकी सी breakage भी निकलती है यह जब चलती है तो यह vibrator का काम करती है जो यह जली है तो उसमें आपकी breakage अलग हो जाती है साबच चावल अलग हो जाता है यह आपका grading का काम करती है अगर आप यह attachment अलग से लेना चाहते हो तो वो भी मिल जाएगी यह attachment की कीमत है 5000 पया आप इसको simple rice mill पे भी लगा सकते हो और combine की उपर भी लगा सकते हो यह अलग से 5000 की attachment है